हेलो एवरीवन, आपके स्वागत है Usha Home Kitchen में। आज की recipe है besan ki sabji. तो besan ki sabji बनाने के लिए सबसे पहले मिक्सर जार लेंगे, उसमें दो प्याज को रफली कट करके डाल देंगे। 10 से 12 लहसुन की कलियाँ डालेंगे, एक इंच अदरक का टुकड़ा डालेंगे, चार हरी मिर्च डालेंगे। अब इन सभी का मोटा दरदरा पेस्ट बना लेंगे। फ्रेंड्स, मोटा पेस्ट जल्दी भून जाते हैं और ज़्यादा तेल भी नहीं लगता है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने इस तरह से बनाकर रेडी कर लिए हैं। अब इसे साइड में रख देंगे। इसके बाद दो लाल टमाटर लेंगे और इसका प्यूरी बना लेंगे। सबसे पहले टमाटर को इस तरह से कट कर लेंगे। इसके बाद इस तरह से टमाटर को ग्रेटर पर रखकर घिस लेंगे। तो देखिए प्यूरी अलग हो जा रहे हैं और छिलके अलग। तो देखिए फ्रेंड्स, हम इसी तरह से पेस्ट बनाकर रेडी कर लिए हैं और छिलके इसके अलग हो गए हैं। आप चाहें तो टमाटर को कट करके मिक्सर जार में भी पेस्ट बना सकते हैं। अब चलते हैं अगले प्रोसेस की तरफ। एक बॉल में चीला के लिए घोल बना लेते हैं। इसके लिए एक कप बेसन लेंगे, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, स्वाद के अनुसार नमक और दो चम्मच अदरक और प्याज का जो हमने पेस्ट तैयार किए थे उसमें से दो चम्मच डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसके बाद थोड़ा-थोड़ा इसमें पानी डालेंगे और इसका घोल बना लेंगे। हमें घोल को ना ज़्यादा गाढ़ा और ना ज़्यादा पतला करना है। देखिए बिल्कुल इस तरह का हमें घोल चाहिए। तो हमने घोल बनाकर रेडी कर लिए हैं। अब चलते हैं गैस की तरफ। गैस पर तवे के ऊपर दो चम्मच तेल डालेंगे और इस तरह से तेल को फैला लेंगे। इसके बाद घोल को तवे के ऊपर डालेंगे और कलछी के मदद से इस तरह से तवे पर फैला लेंगे, जैसे चीले बनते हैं। इसके बाद एक चम्मच तेल लेंगे और साइड साइड चीले के साइड साइड में डाल देंगे। जब एक तरफ सेक जाए तो इस तरह से हम रोल का शेप दे देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने बेसन के चीले बनाकर रेडी कर लिए हैं। इसी तरह हम दूसरा चीला भी बना लेंगे। तो देखिए हमने सभी को बनाकर रेडी कर लिए हैं। अब इसका पीसेस कर लेते हैं।
तो हमने मीडियम पीसेस में कट कर लिए हैं। आप अपने हिसाब से जितना बड़ा छोटा पीसेस में कट कर सकते हैं। अब चलते हैं गैस की तरफ़। गैस पर हमने कड़ा तेल को गरम कर लिए हैं। इसमें दो तेज पत्ता, दो दालचीनी का टुकड़ा, तीन चार लौंग और चार पाँच गोल मिर्च, इसमें एक बड़ी इलायची और आधा चम्मच साबुत जीरा और हाफ़ टी स्पून हींग डालेंगे। फ्रेंड्स, हींग ऑप्शनल है, इसे ज़रूर डालिए। इसे थोड़ा चलाकर जो हमने अदरक और लहसुन प्याज का पेस्ट बनाए थे उसे डालकर थोड़े देर भून लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने इसे दो मिनट भून लिए हैं। अब इसमें आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और डालकर इसे मिक्स कर लेंगे। इसके बाद जो हमने टमाटर का प्यूरी बनाए थे उसे डालकर इसे मिक्स करते हुए दो मिनट भून लेंगे। देखिए हमने दो मिनट इसे भून लिए हैं। अब इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक डालकर इसे मिक्स कर लेंगे। मसाले भूनने में थोड़े टाइम लगते हैं, इसके लिए हम पाँच मिनट ढकते हुए भुनेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मेरे मसाले भून चुके हैं। अब इसमें पानी ऐड करेंगे। हमने एक कप इसमें पानी ऐड किए हैं। बेसन के सब्ज़ी में थोड़े ज़्यादा पानी लगते हैं, इसके लिए एक कप और पानी ऐड करेंगे। इसके बाद इसमें आधा चम्मच गरम मसाला डालकर मिक्स कर देंगे और इसे ढक देंगे। इसे ढकने के बाद एक उबाल आने तक का वेट करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ग्रेवी में उबाल आ चुके हैं। अब इसमें बेसन के पीसेस को डाल देंगे। इसी के साथ कुछ हरी धनिया की पत्ती भी डालकर मिक्स कर देंगे और इसे ढककर पाँच मिनट और पकाएँगे ताकि ग्रेवी के मसाले बेसन के पीसेस में अंदर तक अच्छे से चला जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, मेरी बेसन की यूनिक रेसी recipe बनकर तैयार हो गई है। अब इसे एक प्लेट में सर्व कर लेते हैं। फ्रेंड्स, इस यूनिक recipe को आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, आप लोग को बहुत पसंद आएगा। इसे आप चावल पराठे रोटी के साथ खा सकते हैं। फ्रेंड्स, ये recipe जितनी देखने में सुंदर लग रही है, उसे कई ज़्यादा खाने में स्वादिष्ट लगती है। फ्रेंड्स, मेरी besan ki recipe आप लोग को पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।